Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे 2018 तक RAILWAY में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनकी बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब तीन का क्यूब कहाँ तक जा रहा है? ये दस के क्यूब तक जा रहा है और इनका पूरे का योग दे रखा है कितना, तीन हज़ार पच्चीस हो तो फिर बाद में दे रखा है दो का क्यूब प्लस चार का क्यूब प्लस छः का क्यूब और ये कहाँ तक जा रहा है, बीस के क्यूब तक जा रहा है और इसका मान पूछ रहा है कितना होगा। यहाँ पर देखिए दो लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है ये प्रश्न दो बार परीक्षा में पूछा गया है, दो बार पूछा गया है तो आप खुद समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा। अब देखिए प्रश्न को तरीके से समझेंगे, आसान वाले तरीके से। देखिए सबसे पहले तो आपको ये दे रखा है और इसका मान कितना, इतना। देखिए एक का क्यू प्लस दो का क्यू प्लस तीन का क्यू और ये कहाँ तक जा रहा है दोस्तों, इसका मान आपको कितना दे रखा है, ये दस के क्यू तक जा रहा है और इसका मान आपको कितना दे रखा है, इसका मान दे रखा है तीन हज़ार पच्चीस, यही तो इसका मान दे रखा है, ठीक है। अब आपसे इसका पूछ रहा है, इसका मतलब किसका, दो का क्यू प्लस चार का क्यू प्लस छः का क्यू, ये कहाँ तक जा रहा है दोस्तों, ये जा रहा है बीस के क्यू तक, बीस के क्यू तक जा रहा है। इसका मान पूछ रहा है यहाँ पर क्या आएगा। अब तरीके से सॉल्व करेंगे, इसका मतलब क्या है, देखिए आप एक का क्यू करेंगे, एक का क्यू का मतलब क्या रहेगा, एक का क्यू आप करेंगे तो एक ही रहेगा और यहाँ पर दो का क्यू अगर आप करते हैं तो दो का क्यू कितना आता है, आठ आता है, ठीक है। हमने पहले का कंपैरिजन पहले से करके देखा, अब मैं दो का क्यू करूंगा तो दो का क्यू आप जानते हैं कितना होता है, आठ, और चार का क्यू कितना होता है दोस्तों, चौंसठ होता है। तो आपकी समझ में यहाँ तक कुछ आया कि नहीं आया? देखिए यहाँ पर एक का क्यू एक और दो का क्यू कितना आठ, मतलब एक का आठ से क्या रिश्ता है, कितने गुना पर है, आठ गुना पर है कि नहीं है, एक का आठ कितने गुना पर है, आठ गुना पर। भाई मैंने इसका रिलेशन इससे बना करके देखा तो एक का क्यू दो का क्यू का कितने गुना है, आठ गुना। फिर मैं इसका दोस्तों इससे बना करके देख रहा हूं, आठ का चौंसठ कितने गुना है, आप कहेंगे सर आठ गुना। तो देखिए यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, जो पहले वाली सीरीज है आपकी, जो पहले वाली रो है उसका रिलेशन मैं दूसरी वाली से बना रहा हूं तो आठ गुना पर बन रहा है। तो सीधा सीधा इसका जो योग है दोस्तों, जो मान है तीन हज़ार पच्चीस, इसका भी क्या आ जाएगा, आप आठ गुना कर दीजिए और यहाँ पर आंसर आपका आ जाएगा। क्लियर हुई बात? देखिए इसका ये आठ गुना, इसका ये आठ गुना, तो इसका ये आठ गुना होगा और इसका ये आठ गुना होगा तो इसका मान भी तो आठ गुना होगा, तो आठ गुना कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। आठ पच्चीस चालीस का जीरो कैरी का चार, आठ दूने का सोलह, चार कितना हो जाएगा बीस, बीस का जीरो कैरी का दो, आठ का जीरो मल्टीप्लाई करेंगे जीरो हो जाएगा, कैरी का दो आया था वही आ जाएगा, और आठ तिरिक का चौबीस।
ठीक है, ये आपके प्रश्न का सही आंसर आ गया। अब ये देख लीजिए किस ऑप्शन में दे रखा है, दो सौ बयालीस डबल जीरो, दो सौ बयालीस डबल जीरो ये दे रखा है आपके डी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का क्या आ गया, सही आंसर आ गया। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। कंफ्यूज मत होना दोस्तों कभी भी प्रश्न में, आप ध्यान से देखिए, कितना भी बड़ा प्रश्न हो पहले आप उसे ध्यान से देखिए, ठीक है, आपकी समझ में जरूर आया होगा। आप ध्यान से देखिए और सोचिए बैठ करके कि मैंने ये प्रश्न पहले कभी अगर सीखा है तो मैं उसे कर पाऊंगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। प्रैक्टिस कभी बंद मत करना, प्रैक्टिस कभी बंद मत करना, बस ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, एक से सौ तक की गिनती में अंक दो दहाई के स्थान पर कितनी बार आता है। 2016 में यह प्रश्न पूछा गया था और प्रश्न बहुत ही लाजवाब है। समझिए क्या कह रहा है, एक से सौ तक की गिनती में अंक दो दहाई के स्थान पर, इस शब्द को याद रखना, दहाई के स्थान पर कितनी बार आता है। जैसे कि अगर मैं आपको समझाने के लिए लूं ये बारह, तो बारह में जो आपका दो है वो इकाई अंक पर है। हम ऐसे ही तो पढ़ते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा, तो दो आपका इकाई अंक पर है, लेकिन हमको चाहिए दहाई अंक पर। दो कहां पर चाहिए, दहाई पर, ये कह रहा है। तो आपको कहां पर मिलेगा दो, देखिए आप स्टार्ट करेंगे बीस से, तो दहाई पर दो मिलेगा, इकाई के बाद दहाई आता, दहाई पर दो मिलेगा, बीस के बाद इक्कीस पे मिलेगा, इक्कीस के बाद बाईस, फिर आपका तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस। तो बीस से लेके उनतीस तक आपको दहाई पर मिलेगा दो का अंक, दहाई पर मिलेगा दो का अंक। तो कितने हैं दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। कितनी बार आएगा दोस्तों दहाई पर, दस बार आएगा। दस कहां पर दे रखा है, सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। एक से लेकर सौ तक दहाई के अंक पर दो कितनी बार आएगा, दस बार आएगा। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, वह छोटी से छोटी छह अंकों की संख्या ज्ञात करें जो 18 का गुणज हो। 18 का गुणज 2016 में ये प्रश्न पूछा था। कितने का गुणज हो, 18 का। तो 18 का गुणज का मतलब है जो संख्या 18 के मल्टीपल में आएगी वही तो कटेगी। तो 18 के मल्टीपल का क्या करें हम, 18 के फैक्टर कर रहे हैं। 18 के ऐसे फैक्टर करें जिनका एच सी एफ एक आएगा। अगर मैं दो गुने नौ करूंगा तो 18 होता है, और इनका एच सी एफ दोस्तों, इनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, इनका जो एच सी एफ है वो कितना आएगा, एक आएगा। भाई एक से दो भी कटेगा और नौ भी कटेगा, इनका एच सी एफ एक आएगा। तो 18 के हम ऐसे फैक्टर करने हैं जिनका एच सी एफ एक है।
तो जो संख्या अठारह से कटेगी वो दो से भी कट जाएगी, नौ से भी कट जाएगी। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास चार ऑप्शन हैं, दो से कटा कर देख लेंगे और नौ से भी कटा कर कर देख लेंगे। जो संख्या हमारी दो और नौ दोनों से कट जाएगी वो अठारह से भी कट जाएगी। ठीक है, अब देखिए दो से तो ये सभी संख्याएं कट जाएंगी क्योंकि सभी का इकाई अंक क्या है, सम दे रखा है, दो से सभी कट जाएंगी। अब नौ की बात करें तो नौ का काटने का आपको नियम अगर पता है तो एक बार में बता देंगे। नौ से काटने का नियम यह है कि जिन संख्याओं का योग नौ से कटता है वो पूरी संख्या नौ से कट जाएगी। तो यहाँ पर पहले ऑप्शन लेंगे तो यहाँ पर एक दे रखा है तो इसका योग नौ से नहीं कट सकता, पहला ऑप्शन गलत हो गया। अगर मैं दूसरे ऑप्शन की बात करूं, नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, इनका योग कितना हो जाएगा, छत्तीस, नौ से छत्तीस कट जाएगा तो ये आपका आंसर हो सकता है। लेकिन अभी आगे चेक करेंगे, यहाँ पर योग करेंगे तो आठ और एक नौ होता है तो नौ भी नौ से कट जाएगा एक बार में, तो ये भी आंसर हो सकता है। छः और एक सात, सात नौ से नहीं कटेगा तो दो आपके गलत हो गए। भाई दो में से कोई एक आंसर होगा, लेकिन कौन सा आंसर होगा, वह छोटी से छोटी छह अंकों की संख्या। भाई संख्या दोनों में छोटी से छोटी पूछी गई है तो कौन सी संख्या दोस्तों छोटी होगी आप बता सकते हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस या लाख, नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ, ये कितना है, नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ। और इसे देखेंगे इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस या लाख, भाई ये नौ लाख था, ये एक लाख है, तो छोटा कौन, यही तो छोटा है। ये आपका सही आंसर हो गया, क्योंकि छोटी से छोटी संख्या पूछी है, बड़ी से बड़ी पूछ लेता तो ये आपका आंसर हो जाता। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न बहुत अच्छे से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक संख्या प्रणाली में चौदह हजार पाँच सौ अट्ठाईस को एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तिरासी और तीन प्राप्त होता है, भाजक क्या है? क्लियर, प्रश्न बहुत अच्छा है भाई। आपको भागफल कितना प्राप्त हुआ, तिरासी, और ये जो तीन है ये क्या प्राप्त हो रहा है आपका शेष, जिसको हम क्या बोलते हैं, जो बच जाता है लास्ट में, ये शेष है, याद रखिएगा। ठीक है, आपको भागफल तो तिरासी प्राप्त हुआ है और तीन आपको शेष प्राप्त हुआ, तो भाजक क्या है? भाजक नहीं पता, हमें नहीं पता उस भाजक का नाम क्या है, तो हम उसको एक्स मान लेते हैं। तो हमें एक्स से भाग देना है किसमें, इतनी बड़ी संख्या में, चौदह पाँच सौ अट्ठाईस में। ठीक है, आपको क्या दे रखा है, भागफल दे रखा है तिरासी और आपको शेष दे रखा है कितना, तीन। आपको दोस्तों जो लास्ट में शेष बचता है वो आपको तीन दे रखा है। अब मैं थोड़ा सा आपको एक एग्जाम्पल बता देता हूं, जिससे क्या होगा, प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से और कम समय में आपकी समझ में आ जाएगा। देखिए कैसे, जैसे कि मान लीजिए आपका जो भाजक है वो दो है, दो से भाग देना है आपको सात में, तो कितनी बार जाएगा, दो त्रिक का छः, छः, सात में छः घटा दूंगा कितना बचेगा, एक। अब एक में तो भाग नहीं जाएगा। अब इसमें कुछ समझ में आया आपकी मैं, इसमें देखिए आपका जो तिरासी भागफल है, यहाँ पर भागफल कितना तीन, यहाँ पर शेष तीन, यहाँ पर शेष कितना एक, ठीक है। यहाँ पर आपका जो भाजक है वो एक्स, यहाँ पर दो। तो देखिए यहाँ पर ये जो संख्या है ये क्या है, दो का मैं तीन मल्टीप्लाई करूंगा, दो त्रिक का छः, और छः में जो शेष है उसको जोड़ दूंगा तो सात नहीं मिल जाएगा मुझे। तो ये जो हमारी संख्या होती है, ये जो हमारी संख्या होती है वो क्या होती है, इन दोनों का मल्टीप्लाई और प्लस कर देंगे उसमें शेष को, तो हमें यही संख्या मिलेगी। दो त्रिक का छः, छः में शेष को जोड़ दूंगा तो यही सात तो मिल जाएगा। तो ये सात हम ये यहाँ पर सात मिल रहा है, कैसे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करने से और इस शेष को हमें जोड़ने से ये वाली संख्या मिल जाएगी। क्लियर? तो कर दीजिए, इन दोनों का हम मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब x गुने कितना तिरासी, और उसमें प्लस कर देंगे जो शेष है हमारा तीन उसे, ये कितने के बराबर हो जाएगा, चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठासी के, ठीक है, चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस के बराबर हो जाएगा। अब देखिए x गुने तिरासी बराबर, ये प्लस का तीन इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो चौदह पाँच सौ अट्ठाईस में से तीन माइनस हो जाएगा, चौदह पाँच सौ पच्चीस बचेगा। अब तिरासी से इसको आप कटा लीजिए, जब तिरासी से आप इसको पूरे को कटाएंगे तो कितनी बार में कटेगा, एक सौ पिचहत्तर बार में कटेगा। तो x का मान कितना आ गया, एक सौ पिचहत्तर आ गया। तो हमारा भाजक क्या है यहाँ पर, एक सौ पिचहत्तर। किस ऑप्शन में एक सौ पिचहत्तर, डी ऑप्शन में दे रखा है। ये आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अंक तीन सात जीरो और नौ से निर्मित चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर क्या होगा यदि संख्या में अंकों का प्रयोग सिर्फ एक ही बार हो। दो हज़ार अठारह में ये प्रश्न पूछा गया था, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। देखिए हमें क्या करना है, चार अंक की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर करना है, ठीक है। तो ये चार संख्या है हमारे पास, तीन सात जीरो और नौ, ये चार संख्या हैं। सबसे पहले तो हम बड़ी संख्या बनाएंगे इसमें से, तो कभी भी अगर हम बड़ी संख्या बनाएं तो जो सबसे बड़ी संख्या है उसे लिखेंगे। तो सबसे बड़ी संख्या नौ, फिर बड़ी कौन है सात, फिर बड़ी कौन है तीन, फिर बड़ी है जीरो। तो ये हमने सबसे बड़ी संख्या बना ली। अब हम क्या बनाएंगे, इसमें सबसे छोटी संख्या बनाएंगे। तो सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे छोटा कौन, जीरो, ठीक है, फिर उससे छोटा आपका तीन, फिर कौन हमारा सात, फिर कौन नौ, इस तरीके से लिखेंगे। तो ये हमने गलत कर दिया है दोस्तों, मैं पहले ही आपको बता दूं क्यों गलत कर दिया, क्योंकि हमारे पास चार संख्याएं थी, चार में से अभी तक आपने जीरो का इस्तेमाल नहीं किया, क्यों नहीं किया? देखिए अभी ये कितना लिखा हुआ है, तीन सौ उन्यासी लिखा हुआ है। अगर जीरो लगा देंगे तब भी तीन सौ उन्यासी और जीरो को यहाँ से हटा देंगे तब भी तीन सौ उन्यासी लिखा हुआ है, तो जीरो का तो इस्तेमाल हुआ ही नहीं है। क्लियर? तभी तो एग्जामिनर ऐसा प्रश्न आपको देता है कि आपसे पूछना चाहता है वो आपका दिमाग कितना चलता है, तभी एग्जामिनर ऐसा प्रश्न देता है। तो जीरो का इस्तेमाल इसमें कब होगा? पहले दूसरी बड़ी छोटी संख्या देखिए इसमें कौन है, तीन। अब जीरो का इस्तेमाल होगा इसमें जीरो। अब इससे बड़ी कौन, सात। अब इससे बड़ा कौन, नौ। ठीक है, जब बड़ी संख्या लिखते हैं तो सबसे बड़ी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर सबसे छोटी। छोटी लिखेंगे तो सबसे छोटी से स्टार्ट करते हैं, लेकिन जीरो दे रखा है तो जीरो से नहीं। जीरो के बाद में देखिए कौन सी छोटी है, तीन है, तीन के बाद में तुरंत जीरो लगा दो, फिर सात, फिर नौ। अब घटा लीजिए, इनका अंतर ही तो करना है, अंतर कर लो भाई। दस में से नौ जाएगा एक, दो बचेगा, बारह में से पाँच जाए, सात जाएगा तो पाँच, छः में से जीरो जाएगा छः, नौ में से तीन जाएगा छः, डबल छः इक्यावन किस ऑप्शन में है? डबल छः इक्यावन आपका डी ऑप्शन में है। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बारह दशमलव जीरो पाँच चार तीन में अंक तीन का स्थानीय मान कितना है? ये पूछा गया दोस्तों 28 नवंबर 2018 को प्रश्न, ये वाला, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं आपको बता दूं, आपको स्थानीय मान पूछा गया। अगर मैं कोई एक संख्या ले लूं अलग, जैसे कि तीन पाँच चार जीरो दो एक, मैंने एक अलग संख्या ले ली अपने मन से आपको समझाने के लिए, और आपसे इस संख्या में कह दे कि चार का स्थानीय मान बताइए, तो यहां पर आप पीछे से चलेंगे, चार कहां पर है, यहां पर, यहां पर आपका चार दिया गया है, और चार के बाद जितनी संख्या है हम उतने जीरो कर देते हैं, एक दो तीन संख्या है तो हम तीन जीरो कर देंगे। ये हमारा स्थानीय मान हो गया, ये हमारा आंसर हो गया इस प्रश्न का। लेकिन इस प्रश्न में कहीं पर भी दशमलव नहीं है और इस संख्या में आपको दशमलव दे रखा है, ये बात आपका भी मत भूलना। इस संख्या में दशमलव दे रखा है और इसमें दशमलव नहीं है। जब दशमलव नहीं है तो आपको निकालना आता होगा सीधा सीधा, लेकिन दशमलव वाली संख्या का कैसे निकालेंगे इसको आप समझिए। आपको तीन का पूछा है तो आपको तीन लिख लेना है, बटे में आ जाइए, तीन का पूछा है तीन लिख लेना है। और दशमलव के बाद में कितनी संख्या है वो देखिए, दशमलव के बाद में एक दो तीन चार संख्या है ना, तो एक लगा करके चार जीरो बना दो, एक दो तीन चार, ये आपका आंसर हो गया तीन बट्टे दस हजार। किस ऑप्शन में? डी ऑप्शन में। जब आपका दशमलव होगा तो इस तरीके से प्रश्न सॉल्व होगा और दशमलव नहीं होगा तो इस तरीके से, ठीक है। सबकी समझ में बात आ गई। एक लगा भाई, दशमलव के बाद जितनी संख्या है उतने जीरो लगा दीजिए एक लगा करके, ठीक है। सबकी समझ में प्रश्न आ गया। दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये बात आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से हो पाए। और रेगुलर हमारे वीडियोस देखिए, हम वही प्रश्न लेकर के आते हैं जो पहले परीक्षा में पूछे गए हैं। परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न ही दोस्तों मैं आपको कराता हूं, जिससे कि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।